Hello everyone, this is SIMRAN SHARMA, welcome back to my channel. तो चलो आज बनाते हैं flaxseed gel hairmask, जो कि मैंने पहले कभी बनाया नहीं है, नहीं लगाया है, पहली बार इसको ट्राई कर रही हूँ।
flaxseed gel बनाने के लिए मैंने लिया है एक गिलास पानी। आप अपने हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग ले सकते हो। इसमें मैंने तीन चम्मच flaxseed डाला है। आप अपने हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग इसको कम भी कर सकते हो। और मेरे को बाद में लगा कि मैं अगर दो चम्मच डालती तो भी मेरा काम हो जाता। अब इसको पाँच से सात मिनट के लिए बॉईल करना है ताकि इसका लिक्विड टेक्सचर जेल टेक्सचर में कन्वर्ट हो जाएगा। इस वीडियो का फर्स्ट पार्ट तो ये flaxseed gel hairmask है और इसके सेकंड पार्ट में मैं आपको एक DIY hair serum बना के दिखाऊंगी जो कि फ्रिजी हेयर्स के लिए काफ़ी इफेक्टिव है, फ्रिज को कंट्रोल करता है और जिसको आप डेली यूज़ कर सकते हो। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सो गाइस, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं हमारा flaxseed जेल रेडी है, अच्छे से ठंडा हो चुका है। इसमें से flaxseed निकालने के लिए जेल को स्ट्रेन करना पड़ेगा। मैंने एक कपड़ा लिया जो कि थोड़ा मोटा है, इसमें से जेल पूरी तरह से निकलने में काफ़ी प्रॉब्लम हुआ। आप लोग मेक श्योर करना कि जिस कपड़े से स्ट्रेन कर रहे हो वो पतला होना चाहिए, या फिर जब थोड़ा सा ठंडा हो ना तभी इसे स्ट्रेनर की हेल्प से स्ट्रेन कर लेना। hairmask लगाने से पहले अपने बालों को अच्छे से सुलझा लेना चाहिए, क्योंकि उलझे हुए बालों में hairmask लगाने से बाल और ज़्यादा उलझ जाएंगे। मैं वुडन कोम का यूज़ करती हूँ क्योंकि इससे लेस फ्रिक्शन होता है और इस स्कैल्प के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। अब शुभ काम में देरी कैसी, फटाफट इस hairmask को अपनी स्कैल्प पे लगाएंगे, अच्छे से मसाज करना और अगर बचेगा तो लेंथ पे भी लगाएंगे। इस hairmask को लगाने के बाद मुझे मिलते हैं काफ़ी अमेजिंग रिजल्ट्स। मैंने एक घंटे बाद वॉश कर लिया था और मेरे बाल काफ़ी ज़्यादा सिल्की लग रहे थे मुझे, जैसे कि आप देख सकते हैं। अगर आपके फ्रिजी हेयर्स है तो इस hairmask को आपको डेफिनेटली ट्राई करना चाहिए। तो चलो अब होता है हमारे वीडियो का नेक्स्ट पार्ट शुरू। जैसे कि मैंने बताया था, मैं आज एक DIY hair serum बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने लिया है एक स्ट्रीक्स के सीरम का खाली कंटेनर, जिसमें मैंने आधे से ज़्यादा पानी डाला है और उसमें वन टेबल स्पून जितना aloevera जेल डाला है। फिर मैंने लिया two to three drops of tea tree oil. फिर मैंने लिया है टू टेबल स्पून जितना रोज़ वाटर और हाफ टेबल स्पून जितना आमंड ऑयल। आप इसमें एक या दो विटामिन ई कैप्सूल भी डाल सकते हो, मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला।
सारे इंग्रेडिएंट्स डाल देने के बाद इसको अच्छे से शेक करना है और ये हमारा हेयर सीरम हो चुका है रेडी। इस हेयर सीरम को लगाने से पहले अच्छे से शेक कर लेना है और ये फ्रिजी हेयर्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। इससे बाल बहुत ही इजीली सुलझ जाते हैं। इस हेयर सीरम को अपने स्कैल्प और हेयर लेंथ दोनों पे लगा सकते हैं। इसको मैं पहले भी यूज़ कर चुकी हूँ। तो बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स की। पहला एलोवेरा जेल, जिसमें काफ़ी सारे एक्टिव इंग्रेडिएंट्स और मिनरल्स होते हैं जो कि हमारे बालों को स्ट्रॉन्ग बनाता है और ड्राई हेयर को बहुत अच्छे से ट्रीट करता है। नेक्स्ट है टी ट्री ऑयल, जो कि बालों को लॉन्ग और थिक बनाता है, dandruff को बहुत ही अच्छे से ट्रीट करता है। इसको डायरेक्टली स्कैल्प पे अप्लाई नहीं कर सकते, ये एक एसेंशियल ऑयल है, इसलिए एक पूरे बॉटल में मैंने सिर्फ टू टू थ्री ड्रॉप्स ही डाला है। नेक्स्ट है रोज़ वाटर, जो कि बालों से एक्सेस ऑयल और sebum को रिड्यूस करता है, dandruff को भी ट्रीट करता है और ये हमारे फ्रिजी हेयर को सॉफ्ट और शाइनी बनाता है। नेक्स्ट है आमंड ऑयल, जो कि बालों को स्ट्रॉन्ग बनाता है, हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है और न्यू हेयर्स को ग्रो करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। ऐसे बहुत सारे बेनिफिट्स हैं और सबसे ज़्यादा तो ये कि हमारे बाल इससे काफ़ी जल्दी सुलझ जाते हैं, तो इसको ट्राई ज़रूर करना।
I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Okay bye, see you in next video.